दोस्तों यदि आप ICAR की त्यादी कर रहे हो तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए कापी informative होने वाला है क्योंकि दोस्तों बहुत सरे student का doubt रहता है कि मैं किसकी सब्जेक्ट से ICAR का exam दे सकता हूँ मैं PCB से दे सकता हूँ PCM से दे सकता हूँ या ABC से दे सकता हूँ तो दोस्तों वीडियो को लास्टर तक जोड़ दिखने जिससे आपको complete information समझ मा जाए तो हाई हेलो नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागते एगरीपूर पर दोस्तों चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे आपको हमारे educational and motivational जो प्रिलेटेड वीडियो की नोडिफिकिशन सबसे अपले मिल चाहे और दोस्तों आप हमें Instagram पर भी follow कर सकते हैं इसके लावा दोस्तों आप हमार वोड्सप तरह टेलिग्राम ग्रूप को भी जोइन कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर सब्जेक्ट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर M का मतलब mathematics के P का मतलब physics C का मतलब chemistry B का मतलब biology और A का मतलब agriculture से हैं दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि आप कौन से सब्जेक्ट से एक्जाम दे सकते हो तो दोस्तों आपका एक्जाम देना उस बात पर निरबर करेगा कि आप में 12th कौन से सब्जेक्ट से की है जैसे आप 12th PCB सब्जेक्ट से की है तो आप ICAR का एक्जाम PCB सब्जेक्ट से दे सकते हो दोस्तों पर वस सब्जेक्ट लिखे हुए हैं जिनसे आप ICR का exam दे सकते हो दोस्तों BCA agriculture की बात करें तो दोस्तों यह आपके 12 में PCB, PCMB, PCAM यह इंटर एगरी कल्चर था तो दोस्तों आप यह exam दे सकते हो अब दोस्तों बात करें कि कि सब्जेक्ट से दे सकते हैं तो दोस्तों BCB, PCM PCA और ABC सब्जेक्ट से यह exam दे सकते हो दोस्तों BCA agriculture की बात करें तो दोस्तों यह आपके 12 में PCB, PCMB, PCAM यह इंटर एगरी कल्चर था तो दोस्तों यह exam आप दे सकते हो और दोस्तों कि सब्जेक्ट से तो दोस्तों BCB, PCM, PCA और ABC सब्जेक्ट से यह exam दे सकते हो दोस्तों अब दोस्तों आपके ट्रॉल्ष में PCB, PCMB, Interagriculture है तो दोस्तों आप यह एक्जाम दे सकते हो. ईस पाद दोस्तों बात करें तो दोस्तो यदि आपके 12 में PCB, PCMB और Inter Agriculture है तो दोस्तो आप यह exam दे सकते हो आपकी subject से तो दोस्तो आप PCB, PCA और ABC subject से यह exam दे सकते हो अब दोस्तो बात करें BAC Sericulture गी तो दोस्तो यदि आपके 12 में PCB, PCMB और PCM subject है तो दोस्तो आप यह exam दे सकते हो आप कॉन से subject से तो दोस्त और PCM सब्जेक्ट से यह exam दे सकते हो अब दोस्तों बात करें BTEK Agriculture Engineering, BTEK Dairy Technology और BTEK Food Technology गी तो दोस्तों यह आपके 12 में PCM और PCMB सब्जेक्ट है तो दोस्तों आप यह exam दे सकते हो अब कौन सा सब्जेक्ट से देना पड़ेगा तो दोस्तों आपको only एक option दिया गया है PCM आप बात करें BTEK Bio Technology की तो दोस्तों यह अपको 12 में PCM, PCMB और PCV subject है तो दोस्तों आप यह exam दे सकते हो अब की subject से तो दोस्तों आप PCM और PCV subject से यह exam दे सकते हो दोस्तों आपको समझ आई गया होगा कि आप कुन गोंसे subject से ICAR का एक सम दे सकते है दोस्तो यदि आपको कोई डाउट हो दोस्तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिए जैसे आपको ICAR related न्यू वेडियो की नोडिकेशन सबसे पले मिल जाएं और दोस्तो आप हमें इस्ट्राइम पर भी फोलो कर सकते हो इसके लावा दोस्तो आप हमें वर्ट्सप तरह टेलिग्राम ग्रूप पर जोइन कर सकते हो दोस्तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है वहाँ पर जाकर आप जोइन कर सकते हो देने बात दोस्तो